Woo!
देखिए ये BOXING के बॉडी शॉट्स, ये मजेदार है। मैं दूंगा आपको BOXING के तीन बॉडी शॉट्स के तरीके जिन पे आप काम करोगे तो आपको मिलेगा बहुत फायदा। अगर आपको BOXING में बेहतर होना है और अच्छा दिखना है, आपको बॉडी पंचेस बेहतर करने होंगे। लोग भूल जाते हैं पर यह बहुत जरूरी है अपना BOXING टेक्निक सुधारने के लिए। और अगर आप यहां नए हो, मेरा नाम है Tony Jeffries, ओलंपिक्स में ब्रॉन्ज पदक, सात बार राष्ट्रीय चैंपियन, यूरोपियन चैंपियन, पूर्व अपराजित बॉक्सर, और इस चैनल में मैं आपको देता हूं सब कुछ BOXING। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे और वीडियोस पाने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। तो पहला है काफी बेसिक, फिर थोड़ा मुश्किल और आखिरी वाला सबसे मुश्किल। तो पहले हम मारेंगे डबल जैब और बॉडी को क्रॉस, पर ये मारते समय हम स्टेप करेंगे, स्टेप करेंगे राइट हैंड में दम लाने। तो मैं जैब जैब करके फिर मारूंगा वो राइट हैंड बॉडी को। तो ये मारते समय इन चीजों का ध्यान रखना है। पहला है जैब मारते समय हाथ लाओ गार्ड में वापस, क्योंकि आप उसके राइट हैंड के करीब जा रहे हो और आपको ये करते समय राइट हैंड नहीं खाना। तो दोनों जैब करके हाथ वापस लाओ और उसके बाद तान दो वो बॉडी को राइट हैंड, जो कुछ ऐसे दिखेगा।
Again.
और अगर ध्यान दो, मेरे पैर तभी चलते हैं जब मेरे हाथ चलते हैं, और इस स्टेप से मेरे मूवमेंट का जोर पंच में आता है, जिससे पावर काफी बढ़ जाता है। और आपको चाहिए पावर, हैवी बैग और पैड्स पे ये करके देखो। तो फिर से
Jab, jab, boom.
थोड़े और तेजी में,
Ooh.
बेहतरीन कॉम्बिनेशन। चलते हैं दूसरे कॉम्बो पर। ये है BOXING का मेरा मनपसंद कॉम्बिनेशन पूरे BOXING में। हाँ, मैं इससे कितने सारे मैचेस जीता हूं। और ये है एक, ये खुद हिल गया इस बॉडी शॉट से, देखो तो। अगर आप देखो, आप शायद सोच रहे होगे टेक्निक थोड़ा बेकार नहीं था, तुम दम कहां से ला रहे हो इसमें। हमें BOXING में सिखाया जाता है अपर कट मार के वजन आगे के पैर पे ला दो, फिर मारो बॉडी शॉट। पर अगर मैं लड़ूं किसी पोछे हुए खिलाड़ी से ग्लेन होम्स की तरह, जैसे ही मैं वो झुकूं आगे, वो बच लेगा निकल के या ब्लॉक करके, तो मैं झुकना हटा दूंगा। तो बिना झुके अगर मारूं वो अपर कट और वहीं से बॉडी शॉट, हाँ पावर झुक के करने के मुकाबले थोड़ा कम होगा, पर नुकसान करने लायक काफी है। और ये करने का कारण है उसके हाथ ऊपर ले लूं, एक अपर कट मार के फिर तानू बॉडी शॉट
Again.
स्पीड लगाते हुए, और इसमें आप और अच्छे से मार पाओगे थोड़े और पंचेस मार के। तो जब आप करीब में लड़ रहे हो, मैं ऊपर थोड़े हल्के पंचेस मारूंगा जब तक एक खुली जगह दिख जाए, और फिर तान दो वो बॉडी शॉट।
So Touch, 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 boom.
तान दो जब उसको इसकी उम्मीद ना हो, या उसको गार्ड ऊपर आने का इंतजार करो फिर तान दो। पर यह बता दूं, अगर आप किसी को ऐसे मार रहे हो, आप ऊपर पंचेस मारो,
Touch, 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 whoop.
गार्ड तो ऊपर आएगा ही उसका।
One, two, hook, two, hook, two, body shot. Whoa, again. Ba, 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 ba.
बेहतरीन पंच, बेहतरीन कॉम्बो, इससे होगा बहुत फायदा आपको। हम इसमें मारेंगे एक जैब, फिर उसका राइट हैंड स्लिप कर दूंगा और राइट से बच के देखो कहां खुली जगह है। जोर से वो बॉडी शॉट तान दो। जैसे ही बॉडी शॉट उसे पड़ जाए उसका गार्ड नीचे आ जाएगा और जैसे ही ये हो जाए एक हुक मारूंगा ऊपर, फिर क्रॉस। सर पे मारो तो गार्ड वापस ऊपर आ जाएगा और फिर मैं मारूंगा दो और बॉडी शॉट। ये है एडवांस, पर ये है बेहतरीन, इसे देखो जरा। और मुझे ये बेहद पसंद है, पर और कई सारे बॉडी शॉट है जो आपको सीखने चाहिए। यहां क्लिक करके देखो जहां मैंने बताया है हर BODY PUNCH के बारे में। हर पंच के बनो सरपंच, क्लिक करो और देखो।